Hey welcome back guys, तो कैसे हैं आप लोग? गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hamming cut matching algorithm के बारे में। तो चलिए गाइस आज के इस वीडियो को शुरू से शुरू करते हैं और जानते हैं hamming cut matching algorithm होता क्या है। तो क्या है hamming cut matching algorithm? यहाँ पे गाइस आप सभी ने ना शायद सुना होगा iris recognition technology के बारे में। ये क्या है? ये एक biometric security है, जिस तरीके से आप प्रेजेंट में यूज़ करते हो फिंगरप्रिंट को, वैसे ही ये जो iris recognition technology है इसको यूज़ करोगे आप फ्यूचर में एज ए बायोमेट्रिक्स। ये क्या होती है एक बार मैं छोटे से डिटेल में बता देता हूँ। तो ये जैसे कि मतलब हमारी जो आंखें हैं ना उसको स्कैन करती है। हमारी आंखों में एक पार्ट है, इसका नाम है आयरिस, ठीक है। आयरिस कौन से पार्ट है मैं आपको डिस्प्ले में दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हो। हमारे जो आंख है उसमें सबसे छोटी पार्ट होती है वो है प्यूपिल, जो आपको दिख रहा होगा तो मिडिल में होता है। उसके जो बड़ी पार्ट होती है उसके बाहर जो होती है उसको कहते हैं आयरिस। ये आपको ब्लू कलर के यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे, ये ब्लैक कलर के भी होते हैं अलग अलग लोगों के। तो इसी आयरिस के जो फोटो है ना उसको अच्छे से कैप्चर किया जाता है एक मशीन के माध्यम से। फोटो को कैप्चर करने का मतलब यहाँ पे आयरिस को पूरे डिटेल में, एकदम डिटेल में कैप्चर कर लेती है और उस कैप्चर किए हुए डिटेल को एक कोड में सेव कर लिया जाता है सिस्टम के अंदर में। अब दोबारा जब हमें एक्सेस चाहिए होता है किसी एक डिवाइस में या कहीं पे भी, तो यहाँ पे जो है हमारे आयरिस को दोबारा से स्कैन करती है मशीन, और स्कैन करने के बाद जो कोड सेव है उस कोड को मैच किया जाता है कि बंदा वो है कि नहीं, और मैच करने के बाद हमें एक्सेस दे दी जाती है। इस तरह से काम करती है iris recognition technology. इसके बारे में डिटेल में नहीं जा रहे हैं क्योंकि ये टॉपिक हमारा नहीं है। अगर आपको ये टॉपिक चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हो। तो गाइस अब हम समझते हैं एक्चुअल प्रॉब्लम को। तो यहाँ पे जो iris recognition है ना उसको हम अभी बहुत ही लिमिटेड जगह में यूज़ करते हैं, जैसे कि बैंक्स हो गए, एयरपोर्ट्स हो गए, डिफेंस हो गए, जहाँ पे सिक्योरिटी का बहुत ही बड़ा रोल है वहाँ हम यूज़ करते हैं iris recognition technology को। लेकिन क्या ऐसा फ्यूचर में होगा? बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि हम सभी लोग, सब कोई आ गए इंटरनेट के ऊपर में, हम सभी के डाटा है इंटरनेट में, हम सभी के डाटा बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए हम सभी यूज़ करेंगे iris recognition technology को। अब प्रॉब्लम ये है ना कि जब तक ये लिमिटेड वे में यूज़ हो रही थी, लिमिटेड जगहों में यूज़ हो रही थी, ये बड़ी आसानी से काम कर रही थी। लेकिन जब बात आती है इसको बड़े लेवल पे यूज़ करने की, तब यहाँ पे प्रॉब्लम आएगी। प्रॉब्लम क्या आएगी कि ये टाइम टेकन ज़्यादा हो जाएगा, ज़्यादा टाइम लेने लगेगा एक्सेस देने में लोगों को। तो अब इसका जो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है वो है hamming cut matching algorithm. वो कैसे, आइए जानते हैं। तो गाइस यहाँ पे जो हैमिंग है ना उसका मतलब होता है आलोचनात्मक। मतलब मान लीजिए कि जो आयरिस है उसको रिकॉग्नाइज करने में सिस्टम को प्रॉब्लम आ रहा है, उसको दिक्कत आ रही है कि भाई कौन सी जो है डाटा वो उसकी मैच नहीं हो पा रही है। ऐसे में hamming cut matching algorithm का मतलब होता है वो यूज़ करती है एक कॉम्बिनेशन को, जहाँ पे कॉम्बिनेशन होता है iris recognition और फिंगरप्रिंट रिकॉग्निशन का। मतलब अब मान लो कि अगर उसको थोड़ा भी शक होता है सिस्टम को कि भाई इसकी आंखें जो है वो मैच नहीं हो रही है, ऐसे में तुरंत से आपकी एक वेरिफिकेशन मांगेगा फिंगरप्रिंट का, यानी कि आपके फिंगरप्रिंट भी यहाँ पे ले चुकी होंगी। आपके फिंगरप्रिंट का भी जब वेरिफिकेशन होगा तब ये आपको एक्सेस देंगे कि हाँ आप ही वो बंदा और आप, आप एक्सेस अब कर सकते हो।
इसका एक यूज़ मैं बताऊं आपको, जो आपने यूज़ किया है इसको, मतलब आपने कभी यूज़ करते देखा है, वो तब जब आप आपका आधार कार्ड बनवा रहे थे। आपका आधार कार्ड बनवाने समय आपके साथ दो चीज़ें होती है। पहले तो आपकी आंखों का वो एक फुटेज लेता है, एक मशीन होती है, उसके सामने कहा जाता है आपको कि आंखें उसमें डालिए। ऐसे में आपकी जो आंखें होती है उसकी जो iris होती है उसको स्कैन करके उसका डाटा को स्टोर कर लिया जाता है। इसके बाद आपके सारे फिंगर्स के फिंगरप्रिंट्स जो होते हैं उसको भी लिया जाता है। अब उन दोनों ही के डाटा को कंबाइन कर लिया जाता है ताकि hamming cut matching algorithm को यूज़ किया जा सके सिक्योरिटी में, हाई सिक्योरिटी के लिए। तो यही होगा फ्यूचर में। और क्योंकि जब उसको आलोचना होगी कि भाई ये बंदा वो है कि नहीं iris को स्कैन करने में, तब वो यूज़ करेगी फिंगरप्रिंट को। ऐसे में ये टाइम वापस से कम यूज़ करेगी, क्योंकि यहाँ पे सिक्योरिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से काम करती है hamming cut matching algorithm. Hope you guys के अंडरस्टैंड। बस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलते हैं गाइस आप सभी के साथ में नेक्स्ट वीडियो में।